हरि Om Tat Sat. ज्ञान भक्ति Channel में आपका स्वागत है। इस Channel में हम ज्ञान, भक्ति और सनातन धर्म का प्रसाद ग्रहण करते हैं। यदि आपने हमारे Channel को SUBSCRIBE नहीं किया है तो कृपया अभी SUBSCRIBE कर लीजिए। धन्यवाद। हमारा दंडवत प्रणाम है ब्रह्मांडीय ईश्वरीय शक्ति को, हमारे पूजनीय गुरुदेव श्री Swami Jyotirmayananda जी महाराज को, सब संतों और शास्त्रों को और आप सब में विद्यमान परमेश्वर को। आज के सत्संग में हम गीता प्रेस गोरखपुर द्वारा प्रकाशित Padma Puran के Shrishti Khand का श्रवण करेंगे। आज का अध्याय है ब्रह्मा जी के यज्ञ के ऋत्विजों का वर्णन, सब देवताओं को ब्रह्मा द्वारा वरदान की प्राप्ति, श्री Vishnu और श्री शिव द्वारा ब्रह्मा जी की स्तुति तथा ब्रह्मा जी के द्वारा भिन्न भिन्न तीर्थों में अपने नामों और पुष्कर की महिमा का वर्णन। भीष्म जी ने पूछा, ब्रह्मन, लोक विधाता भगवान ब्रह्मा जी ने किस समय यज्ञ संबंधी सामग्रियां एकत्रित करके उनसे यज्ञ करना आरंभ किया? वह यज्ञ जैसा और जिस प्रकार हुआ था वह सब मुझे बताइए। पुलत्स्य जी ने कहा, राजन, ये तो मैं पहले ही बता चुका हूं कि जब स्वयंभुव मनु भूलोक के राज्य सिंहासन पर प्रतिष्ठित हुए, उस समय ब्रह्मा जी ने समस्त प्रजापतियों को उत्पन्न करके कहा, तुम लोग सृष्टि करो, और स्वयं वे पुष्कर में जा यज्ञ सामग्री एकत्रित करके अग्निशाला में स्थित हो यज्ञ करने लगे। ब्रह्मा जी समस्त देवताओं, गंधर्वों तथा अप्सराओं को भी वहां ले गए थे। ब्रह्मा, उद्गाता, होता और अवर्ध्यु ये चार प्रधान रूप से यज्ञ के निर्वाहक होते हैं। इनमें से प्रत्येक के साथ अन्य तीन व्यक्ति परिवार रूप में रहते हैं, जिन्हें ये स्वयं ही निर्वाचित करते हैं। ब्रह्मा, ब्रह्मणांशसी, पोता तथा अग्निघ्र, इन चार व्यक्तियों का एक समुदाय होता है। इन सबको ब्रह्मा का परिवार कहते हैं। ये चारों व्यक्ति आन्वीक्षिकी, तर्कशास्त्र तथा वेद विद्या में प्रवीण होते हैं। उद्गाता, प्रत्युद्गाता, प्रतिहर्ता और सुब्रह्मण्य, इन चार व्यक्तियों का एक दूसरा समुदाय उद्गाता परिवार कहलाता है। होता, मैत्रावरुणी, अच्छावाक और ग्रावस्तुत, इन चार व्यक्तियों का तीसरा समुदाय उद्गाता का परिवार होता है। अर्धवयु, प्रतिप्रतस्थाता, नेष्टा और उन्नेता, इन चारों का चौथा समुदाय अवर्धियों का परिवार माना जाता है।
शंतनु नंदन वेद के प्रधान प्रधान विद्वानों ने ये सोलह ऋत्विज बताए हैं। स्वयंभू ब्रह्मा जी ने तीन सौ छियासठ यज्ञों की सृष्टि की है। इन सब में इतने ही ब्राह्मण ऋत्विज बतलाए गए हैं। कोई कोई ऊपर बताए हुए ऋत्विजों के अतिरिक्त एक सदस्य और दस चमसार्धवयुओं को निर्वाचन चाहते हैं। ब्रह्मा जी के यज्ञ में देवऋषि नारद को ब्रह्मा बनाया गया। गौतम ब्रह्मणांशसी हुए। देवरात को पोता और देवलोक को अग्निद्र के पद पर प्रतिष्ठित किया गया। अंगिरा का उद्गाता के रूप में वर्ण हुआ। पुलह प्रस्तोता बनाए गए। नारायण ऋषि प्रतिहर्ता हुए और अत्रि सुब्रह्मण्य कहलाए। उस यज्ञ में भृगु होता, वशिष्ठ मैत्रा वरुणी, क्रतु अच्छा वाक तथा च्यवन ग्रावस्तुत बनाए गए। मैं पुलत्स्य अर्धवयु था और शिबी प्रतिष्ठाता। बृहस्पति नेष्टा सांशय पायन उन्नेता और अपने पुत्र पौत्रों के साथ धर्म सदस्य थे। भरद्वाज, शमीक, पुरुकुत्स्य, युगंधर, एकण, तांडिक, कोण, कुतप, गार्ग्य और वेदशिरा, ये दस चमसार्ध्वयु बनाए गए। कण्व आदि अन्य महर्षि तथा मार्कंडे और अगस्त्य मुनि अपने पुत्र, पौत्र, शिष्य तथा बांधवों के साथ उपस्थित होकर रात दिन आलस्य छोड़कर उस यज्ञ में आवश्यक कार्य किया करते थे। मनवंतर व्यतीत होने पर उस यज्ञ का अवभृत या ज्ञान स्नान हुआ। उस समय ब्रह्मा को पूर्व दिशा, होता को दक्षिण दिशा, अर्धवयु को पश्चिम दिशा और उद्गाता को उत्तर दिशा दक्षिणा के रूप में दी गई। ब्रह्मा जी ने समूची त्रिलोकी ऋत्विजों को दक्षिणा के रूप में दे दी। बुद्धिमान पुरुषों को यज्ञ की सिद्धि के लिए एक सौ दूध देने वाली गौएँ दान करनी चाहिए। उनमें से यज्ञ का निर्वाह करने वाले प्रथम समुदाय के ऋत्विजों को अड़तालीस, द्वितीय समुदाय वालों को चौबीस, तृतीय समुदाय वालों को सोलह और चतुर्थ समुदाय वालों को बारह गायें देनी उचित हैं। इस प्रकार अग्निद्र आदि को दक्षिणा देनी चाहिए। इसी संख्या में गांव, दास दासी तथा भेड़ बकरियां भी देनी चाहिए। अवभृत स्नान के बाद ब्राह्मणों को षटरस भोजन देना चाहिए। स्वयंभुव मनु का कथन है कि यजमान यज्ञ के अंत में अपना सर्वस्व दान कर दे। अर्धवयु और सदस्यों को अपनी इच्छा के अनुसार जितना हो सके दान देना चाहिए। तदनंतर देवादिदेव ब्रह्मा जी ने भगवान श्री Vishnu के साथ यज्ञांत स्नान के पश्चात सब देवताओं को वरदान दिए। उन्होंने इंद्र को देवताओं का, सूर्य को ग्रहों सहित समस्त ज्योतिर्मंडल का, चंद्रमा को नक्षत्रों का, वरुण को रसों का, दक्ष को प्रजापतियों का, समुद्र को नदियों का, धनाध्यक्ष कुबेर को यक्ष और राक्षसों का, पिनाकधारी महादेव जी को संपूर्ण भूतगणों का, मनु को मनुष्यों का, गरुड़ को पक्षियों का तथा वशिष्ठ को ऋषियों का स्वामी बनाया। इस प्रकार अनेकों वरदान देकर देवादिदेव ब्रह्मा जी भगवान Vishnu और शंकर से आदर पूर्वक कहे, आप दोनों पृथ्वी के समस्त तीर्थों में परम पूजनीय होंगे। आपके बिना कोई भी कभी तीर्थ पवित्र नहीं होगा। जहां कहीं शिवलिंग या Vishnu की प्रतिमा का दर्शन होगा, वही तीर्थ परम पवित्र और श्रेष्ठ फल देने वाला हो सकता है। जो लोग पुष्प आदि वस्तुओं की भेंट चढ़ाकर आप लोगों की तथा मेरी पूजा करेंगे, उन्हें कभी रोग भय नहीं होगा। जिन राज्यों में मेरा तथा आप लोगों का पूजन आदि होगा, वहां भी क्रियाएं सफल होंगी तथा और भी जिन जिन फलों की प्राप्ति होगी उन्हें सुनिए। वहां की प्रजा को कभी मानसिक चिंता, शारीरिक रोग, दैवी उपद्रव और क्षुधा आदि का भय नहीं होगा। प्रियजनों से वियोग और अप्रिय मनुष्यों से संयोग की भी संभावना नहीं होगी। ये सुनकर भगवान श्री Vishnu ब्रह्मा जी की स्तुति करने को उद्यत हुए। भगवान श्री Vishnu बोले, जिनका कभी अंत नहीं होता, जो विशुद्ध चित्त और आत्मस्वरूप हैं, जिनकी हजारों भुजाएं हैं, जो सहस्त्र किरणों वाले सूर्य की भी उत्पत्ति के कारण हैं, जिनका शरीर और कर्म दोनों अत्यंत शुद्ध हैं, उन सृष्टिकर्ता ब्रह्मा जी को नमस्कार है। जो समस्त विश्व की पीड़ा हरने वाले, कल्याणकारी, सहस्रों सूर्यों और अग्नि के समान प्रचंड तेजस्वी, संपूर्ण विद्याओं के आश्रय, चक्रधारी तथा समस्त ज्ञान इंद्रियों को व्याप्त करके स्थित हैं, उन परमेश्वर को सदा नमस्कार है। प्रभो, आप अनादि देव हैं, अपनी महिमा से कभी च्युत नहीं होते, इसलिए अच्युत हैं। आप शंकर रूप से शेषनाग का मुकुट धारण करते हैं, इसलिए शेष शेखर हैं। महेश्वर, आप ही भूत और वर्तमान के स्वामी हैं। सर्वेश्वर, आप मरुदगणों के, जगत के, पृथ्वी के तथा समस्त भुवनों के पति हैं। आपको सदा प्रणाम है। आप ही जल के स्वामी वरुण, क्षीरशाही नारायण, Vishnu, शंकर, पृथ्वी के स्वामी, विश्व का शासन करने वाले, जगत को नेत्र देने वाले अथवा जगत को अपनी दृष्टि में रखने वाले, चंद्रमा, सूर्य, अच्युत, वीर, विश्वरूप, तर्क के अविषय, अमृत स्वरूप और अविनाशी हैं। प्रभो, आपने अपने तेज स्वरूप प्रज्वलित अग्नि की ज्वाला से समस्त भुवन मंडल को व्याप्त कर रखा है।
आप हमारी रक्षा करें। आपके मुख सब ओर हैं। आप समस्त देवताओं की पीड़ा हरने वाले हैं। अमृत स्वरूप और अविनाशी हैं। मैं आपके अनेकों मुख देख रहा हूँ। आप शुद्ध अंतःकरण वाले पुरुषों की परम गति और पुराण पुरुष हैं। आप ही ब्रह्मा, शिव तथा जगत के जन्मदाता हैं। आप ही सबके परदादा हैं। आपको नमस्कार है। आदिदेव, संसार चक्र में अनेकों बार चक्कर लगाने के बाद उत्तम मार्ग के अवलंबन और विज्ञान के द्वारा जिन्होंने अपने शरीर को विशुद्ध बना लिया है, उन्हीं को कभी आपकी उपासना का सौभाग्य प्राप्त होता है। देववर, मैं आपको प्रणाम करता हूँ। भगवान, जो आपको प्रकृति से परे अद्वितीय ब्रह्म स्वरूप समझता है, वही सर्वज्ञों में श्रेष्ठ है। गुणमय पदार्थों में आप विराट रूप से पहचाने जा सकते हैं तथा अंतःकरण में बुद्धि के द्वारा आपका सूक्ष्म रूप से बोध होता है। भगवान, आप जिह्वा, हाथ, पैर आदि इंद्रियों से रहित होने पर भी पद्म धारण करते हैं। गति और कर्म से रहित होने पर भी संसारी हैं। देव, इंद्रियों से शून्य होने पर भी आप सृष्टि कैसे करते हैं? भगवान, विशुद्ध भाव वाले याज्ञिक पुरुष संसार बंधन का उच्छेद करने वाले यज्ञों द्वारा आपका यजन करते हैं, परंतु उन्हें स्थूल साधन से सूक्ष्म परात्पर रूप का ज्ञान नहीं होता। अतः उनकी दृष्टि में आपका यह चतुर्मुख स्वरूप ही रह जाता है। अद्भुत रूप धारण करने वाले परमेश्वर, देवता आदि भी आपके उस परम स्वरूप को नहीं जानते। अतः वह भी कमलासन पर विराजमान उस पुरातन विग्रह की ही आराधना करते हैं, जो अवतार धारण करने से उग्र प्रतीत होता है। आप विश्व की रचना करने वाले प्रजापतियों के भी उत्पत्ति स्थान हैं। विशुद्ध भाव वाले योगी जन भी आपके तत्व को पूर्ण रूप से नहीं जानते। आप तपस्या से विशुद्ध आदि पुरुष हैं। पुराण में ये बात बारंबार कही गई है कि कमलासन ब्रह्मा जी ही सबके पिता हैं, उन्हीं से सबकी उत्पत्ति हुई है। इसी रूप में आपका चिंतन भी किया जाता है। आपके उसी स्वरूप को मूढ़ मनुष्य अपनी बुद्धि लगाकर जानना चाहते हैं। वास्तव में उनके भीतर बुद्धि है ही नहीं। अनेकों जन्मों की साधना से वेद का ज्ञान, विवेकशील बुद्धि अथवा प्रकाश ज्ञान प्राप्त होता है। जो उस ज्ञान की प्राप्ति का लोभी है, वह फिर मनुष्य योनि में नहीं जन्म लेता। वह तो देवता और गंधर्वों का स्वामी अथवा कल्याण स्वरूप हो जाता है। भक्तों के लिए आप अत्यंत सुलभ हैं। जो आपका त्याग कर देते हैं, आपसे विमुख होते हैं, वे नरक में पड़ते हैं। प्रभो, आपके रहते इन सूर्य, चंद्रमा, वसु, मरुदगण और पृथ्वी आदि की क्या आवश्यकता है? आपने ही अपने स्वरूप भूतत्वों से इन सब का रूप धारण किया है।
आपके आत्मा का ही प्रभाव सर्वत्र विस्तृत है। भगवान, आप अनंत हैं, आपकी महिमा का अंत नहीं है। आप मेरी की हुई यह स्तुति स्वीकार करें। मैंने हृदय को शुद्ध करके समाहित हो आपके स्वरूप के चिंतन में मन को लगाकर यह स्तवन किया है। प्रभु, आप सदा मेरे हृदय में विराजमान रहते हैं, आपको नमस्कार है। आपका स्वरूप सबके लिए सुगम सुबोध नहीं है, क्योंकि आप सबसे पृथक सबसे परे हैं। ओम नमो भगवते vaasudevaya. आप सबको Swami Nikhilananda का प्रणाम। कल के सत्संग में हम इसी अध्याय को श्रवण करेंगे और समाप्ति करेंगे। हरि Om Tat Sat.